हरे कृष्णा आज हम एक प्रश्ण लेने वाले हैं कि आज की जो यंग्स्टर्स हैं मिलेनियल्स हैं हाउ दे कैन स्टे अवे फ्रॉम दा फीलिंग ऑफ जैलेसी जलन की भावना से कैसे दूर है देखिए जलन की भावना ऐसी है सामने से तो आप खुश दिखाए देंगे लेकिन अंदर से आप जल रहे होंगे इसलिसका नाम जलन की भावना है अगर अंदर आग लगी हो और सामने से आप कितना भी प्लास्टिक स्माइल दिखाएं आप परसन नहीं रह सकते आप देखिए महा भारत में दुरियोधन जो था वो इतना द्वेशी था पांडवों का इतना द्वेशी था एक कि भगवान से कृशन जब शान्ती दूद बन कर आए और भगवान ने कहा कि आप पांडवों को पांच गाउं दे दो ये लोग अपने आराम से रह लेंगे अगर आप चाहते हो तो आप राजा बन जाओ लेकिन दुरियोधन ने दुरियोधन ऐसा जैलस था ऐसा जैलस था कहा अरे सुई की नोक के बराबर जितना स्थान होता है ना उतना स्थान भी आपको रहने के लिए नहीं दूँगा इनको मुझसे युद्ध करना पड़ेग तब जाकर के अगर जीत गए तो ये राज ले सकते हैं सोचिए ये क्या है ये जलन की भावना है जब जलन की भावना और स्ट्रॉंग हो जाती है तो ये दुएश में परिवर्तित हो जाती है दुएश में हम दूसरे का बुरा करना चाहते हैं उसका नाश कर देना चाहते ह और यह भावना से हम अंदर ही अंदर पीडित होते हैं दुर्योधन के बारे में बताते हैं कि दुर्योधन के सर पर जब छाता लेकर कि उनके सर्वेंट्स चलते थे तो दुर्योधन कहता था यह उपर से चाता queste महराज आपको धूप से बचाने लगाया है दुरोधन कहता है मैं अपने से उपर चाते को भी बरदाश्ट नहीं कर सकता है तो अपने से उपर किसी को बरदाश्ट ना करने के कारण यह जो mentality है कि बस मैं ही सबसे टॉप में रहना चाहिएू I am the best यह जो mentality है लोगों को jealousy की भावना में परिवर्तित कर देती है अब देखिए अगर आप यह जीवन में तीन C's को हटा देते हैं C is for criticism, C is for comparison and C is for complaints अगर यह तीन C आपके जीवन से हट जाएंगे आपका जीवन द्वेश और जलन की भावना से रहित हो जाएगा इस जलन की भावना के एक उत्तम कैटेगरी होती है जिसको कहते है मसर की भावना मसर शब्द को कई बार मच्छर से भी बताया जाता है कि मच्छर जो है ना वैसा होता है मसर मच्छर कैसा होता है? खून चूसने वाला खून चूसता है दूसरों का और फिर चूसकर के बिना पता उड़ जाता है ऐसे ही जब ये जलन की भावना दूएश और दूएश से मसर में बन जाती है आदमी दूसरे का विनाश करता है उसी का सबको छीन लेना चाहता है जैसे दूरियोधन के अंदर दूएश से मसर तक परिवर्तित हो गया था सारा यूद करके इतने हजारों लोगों का उसने वद करवा दिया सिर्फ इसलिए कि मुझे गद्दी चाहिए तो आपको ये क्रिटिसिजम दूसरों का क्रिटिसिजम करना बंद करने चाहिए ये क्रिटिसिजम क्यों होता है विकाज कंपेरिजन होता है कंपेरिजन बंद हो जाएगा कि उसके पास पांच लाग क्यों और मेरे पास साड़े चार लाग क्यों पहली चीज़ है कंपेरिजन वो गोरा क्यों, मैं काला क्यों, वो पतला क्यों, मैं मोटा क्यों, वो हाई सैलरी पैकेज में क्यों, मैं लो सैलरी पैकेज में क्यों, ये कंपरिजन आपको बंद करना चाहिए, जैसे ही आप कंपरिजन बंद करेंगे, तो फिर आपकी ये दो सीज होने बंद हो जाएंगे, अगर loyalty से चलता, तो मेरे जैसा होता, मेरे पास जादा इसलिए नहीं है, क्योंकि मैं loyal हूँ, क्योंकि मैं royal हूँ, लेकिन दूसरे वाले के लिए complaint करते रहें, complaint करते रहेंगे, और complaint करते एक दिन criticism में बदल जाएंगे, जलन की भावना आजाएगी, दुवेशी हो जाएंगे लेकिन इतना सब हो जाने के कारण आप रात को चैन से सो नहीं पाएंगे, comparison, criticism and complaint, जब आप ये बंद कर देंगे, तो ही आपका जीवन संतुष्ट रह सकता है, इसकी जगापर आपको लेके आना चाहिए, C&C, C&C मतलब है, care and concern, आपको दूसरों की प्रतिक careful होना चाहिए, उनकी care करनी चाहिए, दुख्यों की मदद करनी चाहिए, अगर कोई परिशान है, उसकी help करनी चाहिए, और उनके लिए concern रहना चाहिए, हम लोग क्या है, दूसरों की मदद नहीं करते हैं, दूसरों की care नहीं करते हैं, दूसरों के लिए concern नहीं रहते हैं, सिर्फ अपनी care करते हैं अपने लिए कंसर्ण रहते हैं और दूसरों से कंपेर करते हैं उसके कारण complaints होती है और फिर दूसरों को criticize करते हैं इसलिए mental tension में रहते हैं अगर हम ये बंद कर देंगे हमारा जीवन आनन्द से भर पूर्ण हो जाएगा नरे कृष्णा प्रेस्ट बेल इकों तो नेवर मिस अविडियो फ्रों वन्मोल नूस